हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आज मैं फिर आप सबके लिए छोटे छोटे से बहुत काम के किचन में यूज़ होने वाले टिप्स एंड ट्रिक लेके आई हूँ। बहुत छोटे हैं लेकिन आपको बहुत काम के हैं, तो इसलिए पूरा वीडियो को देखिए और वीडियो पसंद है तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और प्लीज़ बेल आइकन ज़रूर दबाएँ कि जो भी मैं वीडियो डालूँ आपको मिलती रहे। तो सबसे पहला है टोस्ट बिस्किट। हम जब भी ख़रीद के ले आते हैं तो कभी-कभी क्या होता है उसके बहुत सारे पाउडर टूटे हुए निकल जाते हैं और पाउडर बन जाते हैं, या फिर कितना भी आप अच्छा देख के लाएँ फिर भी उसमें कुछ चूरा सा इस तरीके से पाउडर सा निकल जाता है। तो इसे आप क्या करते हैं, फेंक देते हैं। इसे फेंके नहीं, बहुत काम का चीज़ है। आप इसे किसी भी डब्बे में भर के रख लें और जब भी आप आलू की टिक्की कोई भी पकौड़े बनाएं उसमें डालें, आपकी जो टिक्की पकौड़े हैं बहुत कुरकुरे बनेंगे और क्रिस्पी बनेंगे। तो इस तरीके से आप किसी भी डब्बे में भर के रख लें और आप जब मन करे आलू की टिक्की बनाएं बर्गर के लिए उसमें ज़रूर डालें, ये बहुत यूजफुल होते हैं, तो इसे फेंके नहीं। तो चलिए हम नेक्स्ट देख लेते हैं। तो नेक्स्ट है हमारा केले के छिलके को लेकर। केला खाते हैं और छिलके को तो फेंक देते हैं, उसका तो कोई काम है नहीं ऐसा सोचते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है, इसके बहुत सारे यूज हैं, आप बहुत जगह यूज कर सकते हैं। कभी-कभी क्या होता है बच्चों के शूज़ होते हैं, स्कूल जाना होता है, उस टाइम पे पॉलिश याद आती है, और कभी-कभी होता है कि वो पॉलिश उस टाइम पे नहीं भी होती है, नहीं रहती है, फिर भी ज़रूरी होता है करना। तो उस टाइम पे आप क्या करें, जो केले का छिलका होता है उसे लें और इस तरीके से उसके ऊपर रब करें। आप थोड़ी देर में देखेंगे कि जूते की जो चमक है ना, चमक वापस आ जाएगी। इस तरीके से जहाँ जहाँ गंदगी आप उस तरीके से तो देख सकते हैं जूते में चमक आ गई है। इसी तरीके से जो दूसरा जूता है उसमें भी कर लेंगे। बहुत काम की चीज़ है, जब कभी आपके पास पॉलिश ना हो तो इस तरीके से केले का छिलके यूज करके आप जूते को चमका सकते हैं। छोटा सा है लेकिन बहुत काम का है। और केले का छिलके का एक और है कि आप जब भी नहाने जा रहे हो, अगर नहाने जा रहे हो तो उस टाइम पहले क्या करें, केले के छिलके अपने बॉडी के फेस पर, हाथों पैरों में इस तरीके से रब करें, इससे बहुत अच्छी शाइनिंग ग्लो आता है फेस और बॉडी पे। नेक्स्ट है हमारा झाड़ू को लेकर। हम जब भी नया झाड़ू लेके आते हैं तो उसमें क्या बहुत सारे पाउडर निकलते हैं। इस तरीके से आप देखे होंगे कि नया झाड़ू लाते ही हम जैसे उसको निकालते हैं उसमें से बहुत सारे पाउडर निकलते हैं। तो उसके लिए क्या करें, आप या तो धूप में रख दें और एक दिन धूप में रख दें, उसके बाद इस तरीके से हाथों से रब करें तो इसमें सारे पाउडर निकल जाएँगे। दूसरा तरीका है कि कोई मोटी, जो मोटी दांत वाली कंघी हो उस तरीके से इस तरीके से इसके ऊपर कोम कर दे, कंघी कर दे, तो जो पाउडर है वो निकल जाएगा। या फिर जो जूता पॉलिश करने वाले जो ब्रश होते हैं ना, उससे भी आप निकाल सकते हैं। तो आप हल्के हाथों से इस तरीके से ब्रश मारे, आप देखेंगे जो इसका पाउडर है ना वो निकल गया है। इस तरीके से आप नए झाड़ू को जब भी लाए इस तरीके से आप करके देखिए, देखिए इसका सारा पाउडर निकल जाएगा। नेक्स्ट है कढ़ाई को लेकर, लोहे की कढ़ाई को कैसे साफ़ करें। देखिए मैंने इसमें सिर्फ पूरी ही बनाया था, एक ही बार पूरी बनाया था, उसमें कितना गंदा हो गया है। तो सबसे पहले हम इसकी जो चिकनाई है वो निकाल लेते हैं। तो उसके लिए पहले मैंने यहाँ पे इसे थोड़ा सा गर्म कर लिया है गर्म पानी से।
गर्म पानी थोड़ा डाल के चिकनाई हटा लेंगे, पानी को हम फेंक देंगे। अब इसके ऊपर डालेंगे हम नमक। तो जो नॉर्मल नमक हम खाते हैं वही मैं नमक ले रही हूँ। और इसके ऊपर हम लेंगे नींबू और आधा नींबू लगेगा ये कढ़ाई साफ़ करने में, क्योंकि आप देख सकते हैं कितना इसके ऊपर दाग लगा हुआ है। तो इस तरीके से आप नमक और नींबू को अच्छी तरीके से रब करें। जितना रब करेंगे उतनी अच्छी से ये कढ़ाई साफ़ होगी। आप थोड़ी देर में देखेंगे कि जब हम इस पर थोड़ा सा साबुन, जो भी आपके पास लिक्विड हो वो डालेंगे और थोड़ा सा इसे रगड़ेंगे तो ये साफ़ हो जाएगा बिना किसी केमिकल के। वैसे लोहे की कढ़ाई कैसे साफ़ करते हैं इसकी वीडियो मैंने पहले अपलोड की है, आप देख सकते हैं। मैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। और देखिए यहाँ पे मैं थोड़ा सा लिक्विड ले रही हूँ। जो भी आपको बर्तन साफ़ करने वाला सोप हो, साबुन हो, लिक्विड हो, कुछ भी आप ले सकते हैं। और जो बर्तन साफ़ करने वाला स्क्रब होता है, आप स्टील के लिए या फिर जो नॉर्मल स्क्रब आती है वो ले, बस इसे रगड़ते थोड़ा देर रगड़े ये साफ़ हो जाएगा। थोड़ी सी मेहनत तो करनी पड़ेगी क्योंकि ये पूरी तलने के बाद अक्सर हम जब पूरी तलते हैं तो ये ऐसा हो जाता है। आप देख सकते हैं मैं थोड़ा सा ही रगड़ रही और ये छूट, तो देखिए इस तरीके से ये छूटना स्टार्ट हो गया। बस थोड़ा सा और इसे हम रगड़ेंगे और ये साफ़ हो जाएगा। थोड़ी सी मेहनत लगेगी लेकिन कढ़ाई एकदम बिल्कुल नई जैसी हो जाएगी। तो चलिए मैं आपको धो के भी दिखाती हूँ इसे। आप जो भी लिक्विड ले, साबुन ले, उसे लगाए और उसके बाद इसे रगड़े। बस रगड़ने के बाद ये कढ़ाई हमारी वापस नई जैसी हो जाएगी। तो लीजिए मैंने इसे धो लिया है और धोने के बाद इसे अच्छी तरीके से पोंछ लें, सुखा लें और सूखने के बाद इसमें थोड़ा सा सरसों का तेल लगाएँ और इसे चारों तरफ अच्छी तरीके से टिश्यू पेपर की मदद से चारों तरफ फैला दें। इससे क्या होगा, जो कढ़ाई में, लोहे की कढ़ाई में जंग लगती है ना, तो वो नहीं लगेगी। तो जो भी आपके पास लोहे के बर्तन हैं आप इस तरीके से क्लीन करें और तेल लगा के ही रखें, तो इससे अच्छी रहती है। अगला है हमारा कॉफ़ी मग और चाय का जो कप होता है ना, उसको लेकर क्या होता है, उसमें ना जो तले होते हैं ना उसमें पीले पीले से दाग रहते हैं। अभी आपको कैमरे में दिख रहा है ये तो नहीं पता, लेकिन इसमें ना पीले पीले से दाग है। तो उसके लिए आप क्या करें, जो मीठा सोडा होता है ना, जो वो ले और इस कप में डाल दे और थोड़ा सा नींबू का रस डालेंगे। और आप चाहें तो यहाँ पर विनेगर भी ले सकते हैं। और इसी के साथ इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे, एक पेस्ट बनाएँगे और इसे अच्छी तरीके से चारों तरफ फैला देंगे। क्या होता है कभी-कभी कप हम लोग कप तो धोते हैं, चाय पीने के बाद धोते हैं, साबुन से धोते हैं, स्क्रबर भी यूज करते हैं, लेकिन वो दाग जाते नहीं हैं, वो रह जाते हैं। तो उसके लिए आप क्या करें, विनेगर, नींबू का रस या सोडा यूज करके आप इसे अच्छी तरीके से क्लीन कर सकते हैं। अगर हाथ नहीं जा रहा है तो आप टूथब्रश लें जो किचन में यूज होता है, उसे अच्छी तरीके से साफ़ करें और थोड़ी देर के लिए पाँच से चार मिनट के लिए आप रखें और फिर इसे साफ़ पानी से धो लें। देखिए आपका कप जो है ना एकदम चमक जाएगा।
आप यहाँ पे थोड़ा सा साबुन भी लगा के साफ़ कर सकते हैं, जो लिक्विड सोप हो जिससे आप साफ़ करते हैं बर्तन, उससे भी साफ़ कर सकते हैं। आप देख सकते हैं कप हमारा बिल्कुल नए जैसा हो गया है। आप रोज़ तो नहीं, लेकिन आप हफ़्ते में दो, एक से दो बार इस तरीके से कप की सफ़ाई ज़रूर करें, जो भी आपके पास इस तरह के कप या मग है। छोटे छोटे से किचन के टिप्स है, लेकिन बहुत काम के हैं तो प्लीज़ आपको पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर करें, कमेंट ज़रूर करें। आपका लाइक और कमेंट मेरे लिए बहुत ज़रूरी है। तो नेक्स्ट है हमारा नारियल निकालने को लेकर। नारियल कभी कभी निकलता नहीं है कभी कभी तो अच्छे आते हैं तो निकल जाते हैं और कभी कभी तो निकलते नहीं, कितनी भी मेहनत कर लो। तो उसके लिए आप क्या करें, इसे फ्रीजर में रखें। फ्रिज में नहीं रखें, फ्रीजर में रखें तीन से चार घंटे के लिए। अगर फ्रिज में रख रहे हैं तो रात भर के लिए रखें और फ्रीजर में रखते तीन से चार घंटे काफ़ी है। इस तरीके से वो क्या होता है, जब फ्रिज में रखते हैं और उसे बाहर जब निकालेंगे तो क्या साइड अपने आप छोड़ देता है। तो इस तरीके से आप चाकू की मदद से साइड साइड छुड़ा लें और ये आसानी से निकल जाएगा। कोई ताकत लगाने की ज़रूरत नहीं, भी ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप आप चम्मच से भी निकाल सकते हैं, मैं यहाँ चाकू से कर रही हूँ। अगर आप चाकू नहीं यूज करना चाहते तो आप चम्मच की जो पीछे वाला हिस्सा होता है ना, उससे भी आप निकाल सकते हैं। फ्रीजर वाला नारियल निकालने का तरीका बहुत सारा है, लेकिन फ्रिज जो फ्रिज वाला है वो सबसे आसान है। आप एक बार ज़रूर करके देखिएगा, इस तरीके से नारियल निकालिएगा, आसानी से निकल जाएगा। चलिए अगला है हमारा नारियल को लेकर ही पानी वाला नारियल। अब नारियल कभी कभी ज़्यादा हो जाता है तो उसका क्या करें, ऐसे तो बच्चे लोग भी नारियल खाना पसंद नहीं करते हैं, तो इसके लिए आप मिठाई बनाएं। तो यहाँ पर इसे मिक्सी जार में डालें, छोटे छोटे टुकड़े में कर ले और उसके बाद मिक्सी जार में डाल के इसे पीस ले। फिर इसे हम एक पैन में डाल देंगे। अब इसके लिए आप यहाँ पे बर्फ़ी बनाने के लिए आप चीनी भी ले सकते हैं, गुड़ भी ले सकते हैं। तो मैं यहाँ पे ले रही हूँ मिल्क मेड, जो मिठाई मेड होता है ना, वो ले रही हूँ। तो मैंने यहाँ पे एक छोटी कटोरी के बराबर लिया है और ये जो नारियल जो हमने पीसा था वो बस, और कुछ नहीं चाहिए हमें। इन दोनों को अच्छी तरीके से मिक्स करते हुए पका लेना है। चार से पाँच मिनट लगेंगे पकने में और ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। अच्छी तरीके से मिक्स करते रहें और जो नारियल का मॉइस्चर है उससे सुखाना है। तो इस तरह पानी वाला नारियल है, इसे थोड़ा सा टाइम लगेगा, आप सूखा नारियल से भी बना सकते हैं। तो देखिए इसे चार से मिनट पाँच, चार से पाँच मिनट मैंने पका लिए हैं। अब इसे हम एक प्लेट में निकाल लेते हैं। आप चाहें तो किसी भी प्लेट में, ट्रे में निकाल लें और अच्छी तरीके से इसे सेट होने के लिए रख दें। आप चाहे तो इसके ऊपर ड्राई फ्रूट भी लगा सकते हैं। तो देख सकते हैं हमारी बर्फ़ी अच्छी तरीके से सेट हो गई है। आप मनचाहा शेप में कट कर लें। इससे पहले भी बर नारियल के लड्डू कैसे बनाते हैं गुड़ से, इसकी रेसिपी मैंने शेयर की है। इन सब चीज़ों का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मैं दे दूँगी, आप वहाँ से देख सकते हैं। तो प्लीज़ वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आता है तो आप लाइक ज़रूर करें। आपका लाइक, कमेंट और शेयर करना मेरे लिए बहुत मायने रखता है। अगर आप थोड़ा सा भी लाइक और कमेंट करते हैं तो आगे मुझे इसी तरीके के अच्छे अच्छे वीडियो शेयर करने का मन करता है। तो प्लीज़ आप लाइक, शेयर, कमेंट ज़रूर करें, जितना हो सके चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर करें वीडियो को। तो मैं आपसे फिर मिलूँगी नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye bye and thank you for watching.